नमस्कार दोस्तों, SafetyExpert चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज का टॉपिक हम लोग देखने वाले हैं Gas Cutting, उसके हजार्ड और उसको ऊपर क्या-क्या प्रिकॉशन ले सकते हैं। Gas Cutting करते समय क्या-क्या इन्वॉल्व होता है। Gas Cutting करते समय ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस होना जरूरी है। Gas Cutting में ऑक्सीजन और एसिटिलीन मिलके क्या काम कर सकता है, तो मेटल्स को कटिंग कर सकता है। तो चलो उसमें से Gas Cutting में कौन से कौन से हजार्ड हो सकते हैं हम लोग देखते हैं। पहला हजार्ड है Fire and explosion रिस्क। उसमें क्या है, एसिटिलीन बहुत ज़्यादा फ्लेमेबल है और हवा के साथ एक्सप्लोजिव मिक्सचर बना सकता है। दूसरा हजार्ड है हीट एंड बर्न्स, मतलब उचित टेम्परेचर से बर्न हो सकता है। कौन बर्न हो सकता है, एक तो ऑपरेटर जो स्टील कटिंग कर रहा है या एमएस कटिंग कर रहा है या उसके पास खड़े होंगे लोग, बर्न हो सकते हैं। तीसरा हजार्ड है देखो Toxic fumes. Toxic fumes से क्या होता है, जहरीला गैस। मेटल के काटने से टॉक्सिक धुएं और गैसेस रिलीज हो सकते हैं। मेटल पर डिपेंड करता है कि कौन से कौन से टॉक्सिक गैसेस तैयार हो रहे हैं और उससे क्या-क्या हजार्ड हो सकते हैं। चौथा देखेंगे आई एंड स्किन हजार्ड, आंखों और त्वचा का खतरा। यूवी किरण और मेटल के स्पार्क्स आंखों को नुकसान पहुंचा सकते हैं और त्वचा को जला भी सकते हैं। तो हम लोगों ने क्या किया, ये हजार्ड देख लिया। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर प्रिकॉशन क्या-क्या है ये हम लोग प्रिकॉशन देखने वाले हैं। तो पहला प्रिकॉशन है प्रॉपर वेंटिलेशन। धुएं और गैसेस को डिप्रेस करने के लिए उचित वेंटिलेशन का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर अंदर काम हो तो वहाँ एग्जॉस्ट सिस्टम का इस्तेमाल होना चाहिए। कुछ रूम में काम है जहाँ ऑक्सीजन की कमी है उधर एग्जॉस्ट फैन होना बहुत जरूरी है। दूसरा प्रिकॉशन है personal protective equipment PPEs. Gas cutting का काम करते समय सही पीपीई जैसे कि गॉगल, ग्लोव्स, एप्रॉन्स और फ्लेम रेसिस्टेंट कपड़े पहनना चाहिए। तीसरा प्रिकॉशन है गैस सिलेंडर हैंडलिंग। इसमें क्या है, गैस सिलेंडर को अपराइट रखे, वर्टिकल में खड़ा रखना चाहिए, हॉरिजॉन्टल नहीं रखना चाहिए और उन्हें नुकसान या गर्मी से दूर रखे। उन्हें जहां गर्मी है उस जगह पे नहीं रखना चाहिए। तो आगे देखते हैं चौथा प्रिकॉशन है फायर प्रिकॉशन। पास में फायर एक्सटिंग्विशर रखें और फ्लेमेबल मटेरियल या बंद जगह पर कटिंग से बचे। जहां Gas Cutting का काम चालू है वहां समझो आग लग सकती है तो आग बुझाने के लिए कम से कम वहां फायर एक्सटिंग्विशर रखना बहुत जरूरी है। पांचवा प्रिकॉशन है ट्रेनिंग और सुपरविजन। Gas Cutting का काम जो कर रहे हैं वो ऑपरेटर को सेफ Gas Cutting Techniques में ट्रेन करना जरूरी है। जब तक वह ट्रेन ना हो उन्हें सुपरविजन में रखना चाहिए।
छठवां है इक्विपमेंट की जांच करना चाहिए प्रिकॉशन रेगुलर। उसमें से क्या है, होजे, रेगुलेटर से और जो टॉर्चेस है लीक्स या डैमेज के लिए इंस्पेक्शन करना बहुत जरूरी है। उसमें एनआरबी, उसको फ्लैश बैक अरेस्टर बोलते हैं, फ्लैश बैक अरेस्टर की चेक होना, होजेस लीकेज तो नहीं है वो चेक करना, उसका इंस्पेक्शन होना बहुत जरूरी है। सातवां प्रिकॉशन है इमरजेंसी। इमरजेंसी की तैयारी क्या हो सकती है, समझो Gas Cutting करते समय कुछ हादसा हो गया तो हादसा होने पर तुरंत इवैक्यूएशन प्लान और फर्स्ट एड ट्रेनिंग होना चाहिए। वो कहाँ है उनकी जानकारी उन लोगों को होना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों इन प्रिकॉशन को फॉलो करना बहुत जरूरी है। फॉलो करके Gas Cutting ऑपरेशन के रिस्क को कम करने में मदद करेगा और काम के एनवायरनमेंट को सुरक्षित बनाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। हाँ, जिस किसी ने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया वीडियो को सब्सक्राइब करो, ताकि जब मेरा नया वीडियो आएगा तो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। तो चलो दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक धन्यवाद।